हेलो दोस्तों, नमस्ते। दोस्तों, सरदार पटेल यूनिवर्सिटी जोधपुर के द्वारा पुलिस भर्ती में अतिरिक्त अंक के लिए जो डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं उनके बारे में यहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। जो पिछले वीडियो डाले थे उसमें काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं, तो उन सभी सवालों के यहाँ पर आपको जवाब मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा दोस्तों। और अगर आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हो, इसका आवेदन का लिंक, जैसे इसकी कौन-कौन सी किताबें पढ़नी है, इसका क्या सिलेबस है, तो आप इस Telegram channel को सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा Telegram channel का, उस पर जाकर आप सीधा उसको ज्वाइन जरूर करिए। और जो चैनल पर पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, ताकि आगे भी आपको सूचनाएं मिलती रहे। तो यहाँ पर दोस्तों कौन-कौन से डाउट्स रहने वाले हैं पहले आप देख लीजिएगा। यहाँ पर क्या फाइनल वाला इसमें आवेदन कर सकता है। इसके बाद दोस्तों रेगुलर और प्राइवेट जो दोनों प्रकार के कैंडिडेट हैं उनके एग्जाम कहाँ पर होने वाली है, फार्म भरने के बाद काउंसलिंग कब तक होगी, फॉर्म भरने के बाद फीस कहाँ पर जमा होगी, जैसे फॉर्म फीस दो सौ रुपये है तो उसके बाद बाकी की फीस जो इसमें दे रखी है वो कहाँ पर जमा होगी। रेगुलर में अगर चयन नहीं होता है क्योंकि चालीस सीटें हैं इसमें, तो क्या फिर प्राइवेट में फॉर्म भर सकते हैं, क्या इसकी प्रक्रिया रहेगी। फिर बारहवीं पास वालों के लिए इसमें क्या फ़ायदा है, कौन सा कोर्स कर सकते हैं, क्योंकि अभी जो बारहवीं पास है वो ऐसा ही में आवेदन नहीं कर रखा है, तो क्या आगे उनको फ़ायदा होने वाला है। फाइनल सिलेक्शन होने के बाद कौन-कौन से दस्तावेज ज़रूरी है, यानी आपका चयन सूची के अंदर नंबर आ जाता है, चाहे रेगुलर कर रहे हो या प्राइवेट, तो उसके बाद डॉक्यूमेंट्स कौन से आपको जमा करवाने होंगे। एसआई की जो वर्तमान भर्ती है जो आठ सौ उनसठ पदों की, क्या उसमें भी इसका फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा। कांस्टेबल की जो भर्ती है, आने वाली भर्ती, ये भर्ती तो पूरी होने वाली है, जब नेक्स्ट वैकेंसी आएगी तो उसमें भी क्या इसका बेनिफिट्स मिलेगा या नहीं मिलेगा। तमाम सवालों को लेकर यहाँ पर मैं आपको डिटेल के साथ में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि क्या फाइनल वाला इसमें फॉर्म भर सकता है। दोस्तों इसमें साफ-साफ बता रखा है कि फाइनल में अगर आप जनरल या ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो आपके 45 परसेंट अंक होना ज़रूरी है। बाकी एससी एसटी के लिए यहाँ पर पाँच परसेंट की छूट दी गई है। तो जिसके पास फाइनल नहीं है वो इसमें आवेदन नहीं कर सकता है दोस्तों, क्योंकि इसमें साफ-साफ वहाँ पर रोल नंबर मांगे गए हैं और कौन से सन में आपने जो है ग्रेजुएशन पास की वो इसमें मांगे गए हैं। ये आपका डाउट क्लियर हो गया। अब आगे दोस्तों जो बारहवीं पास वाला है उसमें आपको बताने वाला हूँ, वहाँ आप आवेदन कर सकते हो। रेगुलर या प्राइवेट दोनों जो कैंडिडेट हैं इनकी परीक्षा कहाँ पर होगी, अगर किसी विद्यार्थी का रेगुलर में चयन हो गया या प्राइवेट में हो गया। दोस्तों इनकी परीक्षा को लेकर अभी तक वैसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, लेकिन जो है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी जोधपुर में ही इनका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, या फिर आपके होम डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी जो कॉलेजेस हैं वहाँ पर इसको जो है एग्जाम को कंडक्ट करवा सकते हैं। तो इसकी सूचना मैं आपको दे दूंगा, अभी आप चिंतित ना हो क्योंकि अभी एग्जाम डेट वगैरह इसकी कुछ नहीं आई है, अभी तक सिलेबस इसका जारी हुआ और आवेदन इसके शुरू हो गए हैं। इसके बाद दोस्तों फॉर्म भरने के बाद काउंसलिंग कब तक होगी। जैसे दोस्तों आपने फॉर्म भर दिया है, दो सौ रुपये आपकी फीस कट गई है। अब आपका नंबर आएगा तो काउंसलिंग कब तक होगी, इसके लिए भी दोस्तों ये जो है सूचना अलग से प्रकाशित करेंगे। अभी कोई जानकारी इन्होंने नहीं दी है, लेकिन जल्द ही दोस्तों जैसे ही फॉर्म की डेट पूरी हो जाएगी उसके बाद में जो है लिस्ट निकाल के आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। आप चिंतित ना हो इस बारे में, और मैं आपको जानकारी देता रहूंगा। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइएगा इस चैनल के साथ में दोस्तों। पूरी एकदम सटीक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको दी जाती है। फॉर्म भरने के बाद जो फीस है वो कहाँ जमा होगी, ये सबसे बड़ा जो है कमेंट आ रहा है मेरे पास में कि सर जो बाकी की फीस है, जैसे इसमें जो डिप्लोमा कोर्सेज है उसके लिए पाँच हज़ार रुपये हैं रेगुलर के लिए, और प्राइवेट के लिए चार हज़ार रुपये। तो ये फीस कहाँ जमा होगी दोस्तों? आपको पता है ये फीस ऑनलाइन ही जमा होगी, आप चिंतित ना हो इसको लेकर, या तो कोई बैंक के माध्यम से या फिर आप स्वयं ही ऑनलाइन फीस जमा करा सकते हो आपका सिलेक्शन होने के बाद, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, रेगुलर में चयन नहीं होने पर प्राइवेट में फॉर्म भर सकते हैं क्या? देखो दोस्तों इसमें चालीस सीटें हैं रेगुलर की, आप चाहे तो रेगुलर में आवेदन कर सकते हो, अगर आपका रेगुलर में नहीं आएगा तो आप प्राइवेट में वहाँ पर सिलेक्शन आपका हो जाएगा, या फिर आपको लग रहा है कि मेरे परसेंटेज कम है तो आप प्राइवेट में फॉर्म भर सकते हो, ये आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। क्योंकि दोस्तों इसमें वही सिस्टम रहेगा जो आपकी कॉलेज के अंदर, जैसे किसी बच्चे के ट्वेल्थ के अंदर सिक्सटी फाइव परसेंट है और कट ऑफ वहाँ पर गई है दोस्तों सेवेंटी परसेंट, तो सिक्सटी फाइव वाला फिर प्राइवेट करता है, आप सभी को पता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर जो है जिनके अच्छे मार्क्स होंगे टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, इनको मिलाकर एक एवरेज निकाला जाएगा, उसके बाद में वो चालीस सीटें सिलेक्शन पर वहाँ पर उनका किया जाएगा। तो उसके बाद आप चिंतित ना हो, प्राइवेट भी आप इसमें कर सकते हो। और अंतर क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया है कि प्राइवेट और रेगुलर में जो पिछला वीडियो रहा था, अगर आपने नहीं देखा तो जाके देख सकते हो, क्योंकि उसमें मैंने साफ साफ बताया है कि इसमें क्या फ़ायदा होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, बारहवीं पास वालों के लिए क्या फ़ायदा है? जी हाँ दोस्तों बिल्कुल, जो स्टूडेंट बारहवीं पास हैं, पहले तो मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ, जो बारहवीं पास हो गए हैं वही यहाँ पर जो सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं उसके लिए एलिजिबल है। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर अभी तक प्रमोट किया है या पोस्टपोन कर दिया एग्जाम को, तो क्या हम फार्म भर सकते हैं? नहीं दोस्तों, बारहवीं पास होना कंपलसरी है और ग्रेजुएशन होना भी कंपलसरी है। तो आप बारहवीं पास वाले जो है वो भी आवेदन कर सकते हैं। अच्छा है आपके लिए ये कोर्स, अगर आपके हाथ में होगा तो आपको यहाँ पर लगभग साढ़े सात नंबर का फायदा हो जाएगा, क्योंकि सर्टिफिकेट कोर्सेज में साढ़े सात नंबर है, तो यहाँ पर आपको फायदा मिल सकता है। आने वाली जो वैकेंसीज है उसमें जैसे आप आगे एसआई की तैयारी करना चाहोगे, ठीक है, या फिर कांस्टेबल की वैकेंसी आएगी उसमें भी फायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो चीज़ भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों फाइनल सिलेक्शन होने के बाद कौन कौन से दस्तावेज जरूरी है, ये दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो आपके नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स है वही आपको चाहिए, जैसे जाति प्रमाण पत्र हो गया, इसके बाद में आपकी जितनी भी मार्कशीट है टेंथ ट्वेल्थ और जो ग्रेजुएशन है उसकी आधार कार्ड वगैरह, एड्रेस, ये नॉर्मल सी चीज़ें। और जो आप आवेदन कर रहे हो उसका प्रिंट आउट, वो भी मैं दिखाने वाला हूँ कि अंतिम जो प्रिंट आउट है उसका कैसा निकल रहा है, ठीक है, तो आप बने रहिएगा। ऐसा ही कि वर्तमान भर्ती में क्या अंक मिलेंगे इसके, बिल्कुल डेफिनेटली दोस्तों इसी भर्ती के लिए इसमें अंक मिलेंगे। वैसे दोस्तों 2016 की जो वैकेंसी थी उसमें भी इसका प्रावधान था और अभी स्पष्ट कर दिया है कि जो अभी नई वैकेंसी है इसमें अंक इसके दिए जाएंगे दस नंबर तक दोस्तों, ठीक है। और वो आपके ग्रेड पे निर्भर करेगा, वहां पर आप किस प्रकार से जो है पेपर करते हो, कितने मार्क्स आते हैं आपके, इस कोर्सेज के अंदर, उसके अकॉर्डिंग ही आपको अंक मिलेंगे, ठीक है। किसी को आठ भी मिल सकते हैं, नौ भी मिल सकते हैं, पाँच भी मिल सकते हैं, लेकिन दोस्तों चालीस परसेंट से ऊपर ही आपका स्कोर होना चाहिए पेपर के अंदर, तभी आपके जो है अंक वहाँ पर मिलेंगे। अब दोस्तों जो सबसे बड़ा सवाल है कि कांस्टेबल की भर्ती में भी फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों अभी तक जो है केवल एसआई के लिए ये जो है कोर्स अभी अवेलेबल किया है, लेकिन आप कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ऐसा कोई नहीं है कि दोस्तों कांस्टेबल में नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने देखा होगा अपराध विज्ञान के जो प्रश्न थे दोस्तों, जो दस प्रश्न महिला और बाल अपराध के जो कांस्टेबल भर्ती में, वो एसआई में भी कंपलसरी कर दिए हैं, आपको पता होना चाहिए। तो जल्दी ही दोस्तों इसके लिए भी नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आप इससे अच्छा है कि आप पहले ही वैकेंसी आने से पहले ही जो आप ये कोर्स करके तैयार रहें, ताकि बाद में आपको दिक्कत ना हो, क्योंकि फिर अगर आ जाएगा तो इसका एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि ये हर साल करवाया जाएगा। जैसे अभी 2020-21 के लिए है तो अगले साल ये 21-22 के लिए करवाया जाएगा। तो आप घबराए भी नहीं, अगर आपकी एज नहीं हो रही है इसमें या फिर आपके पास क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी चिंता नहीं है, आप अगले साल कर लीजिएगा, क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है दोस्तों, और फॉर्म इसके 12 मई तक चलने वाले हैं, तो आप आवेदन जरूर करें। ई मित्र से करवा सकते हैं, टेलीग्राम पे लिंक भेज दिया मैंने और भेज दूंगा, वहाँ पर व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ पर आप मुझे सेंड कर दीजिए आपकी समस्या को लेकर। लेकिन कोर्स आप सबको करना जरूरी है दोस्तों, क्योंकि कभी भी इसका फ़ायदा आपको मिल सकता है दोस्तों आगे। जैसे एनसीसी का है तो दोस्तों उसका फ़ायदा मिलता रहता है, इसी प्रकार से कोई ये नया कोर्स शुरू किया है तो इसको करना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और जो है एसआई के अंदर दोस्तों जो फाइनल सिलेक्शन होगा आपका, उसमें आपको टेन नंबर का वेटेज इसमें दिया जाएगा इंटरव्यू वगैरह में, ठीक है। और इसके मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है कि कौन-कौन से नंबर आपको कब कब वहाँ पर मिलने वाले हैं। और जो प्राइवेट और रेगुलर है उसके लिए भी मैंने आपको बता दिया है कि ज़्यादा फर्क नहीं है। रेगुलर वालों को दोस्तों वहाँ पर हो सकता है क्लासें लेनी पड़े क्लासरूम के अंदर, और प्राइवेट वाले जैसे आप कॉलेज करते हो उसी हिसाब से घर पे रह के आप तैयारी कर सकते हो और एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। अब मैं किताबों के लिए एक वीडियो लेकर आने वाला हूँ, मेरे पास बुक लिस्ट आ चुकी है, तो आपको बताने वाला हूँ कौन सी किताब परचेस करनी है ताकि आपको जो है इसमें अच्छे मार्क्स हासिल कर सको। महिला पुरुष दोनों के लिए है, कोई भी इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। अब दोस्तों आपके कोई भी अगर सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हो, और बाकी मैं आपको एक बार वो दिखा देता हूँ इसका जो फीस का स्ट्रक्चर है, जो पेमेंट हुआ था कितने रुपए का, वो भी आप यहाँ पर देख लीजिएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो एक बच्चे ने मुझे यहाँ पर फॉर्म भर के रिसीप्ट भेजी है, तो इसमें जो फीस अमाउंट है दो सौ रुपये दे रखा है, और टोटल जो दोस्तों इसमें चार्ज लगा था जीएसटी वगैरह, और दो सौ पंद्रह रुपये इसमें यहाँ पर लिए गए हैं। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का ये उम्मीदवार था, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो आपको दोस्तों ये जानकारी मिल गई होगी, और आईसीआईसीआई बैंक के माध्यम से ये जमा हुए थे पैसे। तो इस प्रकार से आपको भी ये प्रिंट ले लेना है ताकि आपको जो है ट्रांजैक्शन नंबर वगैरह पता चल जाए। तो आशा करता हूँ दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि तमाम स्टूडेंट को जो भी है सूचना पहुँच सके, और कमेंट जरूर कीजिएगा अगर कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो। फिलहाल के लिए thank you, धन्यवाद।